Hello students, myself Poonam Kumawat और आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ strategy for enhancement in food production, जो आपका चैप्टर है क्लास ट्वेल्थ का, उससे रिलेटेड बहुत ही इम्पोर्टेंट और नीट बेस्ड एमसीक्यूज़। बच्चों, यहाँ मैंने जो क्वेश्चंस आपके लिए सिलेक्ट किए हैं वो ncert के हर एक स्टेटमेंट से हैं और मैंने पूरी कोशिश की है कि आ, सारा का सारा चैप्टर जो है आपका कवर अप हो जाए इन सारे एमसीक्यू को जब आप सॉल्व करोगे। हो सकता है इनमें एक आधा एमसीक्यू आपको ऐसा भी मिले जो कि ncert में गिवन नहीं है डायरेक्टली, लेकिन इनडायरेक्टली वो उससे काफ़ी हद तक रिलेटेड है, क्योंकि इस तरह के काफ़ी बार क्वेश्चन एनटीए पूछ लेता है। इसके साथ साथ ही आप सब बच्चे इस चैप्टर को बहुत अच्छे से पढ़ चुके हैं और आप पूरी कोशिश करना कि सारे के सारे क्वेश्चन जो हैं आप इस चैप्टर से रिलेटेड अटैम्प्ट कर सकें। अगर आपका फिर भी कोई ऐसा क्वेश्चन है जो स्किप हो रहा है या नहीं आ रहा है, that mean वो आपका वो पॉइंट है जिसको आपको वापस से रिवाइज करने की या वापस से रीड करने की ज़रूरत है। तो आप जितने भी क्वेश्चन सॉल्व कर रहे हैं उनके आंसर जो है आप अपने कमेंट बॉक्स में डालते रहेंगे। और लास्ट जब क्विज कंप्लीट हो जाएगी उसके बाद में आपको दो काम करना है। एक तो ये बताना है कि नेक्स्ट क्विज आप किस चैप्टर पे चाह रहे हो एंड सेकंड आपने कितना स्कोर किया है। तो सब बच्चे ये अपना लास्ट कमेंट करना मत भूलना। तो स्टार्ट करते हैं बच्चों आ, अपनी क्विज। और क्विज का सबसे पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे है जो ncert के फर्स्ट पेज से है। अगर आपने ncert का इस चैप्टर का फर्स्ट पेज देखा है तो जहां चैप्टर का नेम है उसके जस्ट ऊपर एक छोटे से इमेज दी हुई है, वहां पे लिखा है P one five four two variety है किस प्लांट से, यानी कि variety of the plant belongs to. आपका जो टाइम है वो स्टार्ट हो चुका है, आपको एक लिमिटेड फिफ्टीन सेकंड का टाइम मिलेगा अपना आंसर जो है सिलेक्ट करने का। ये वैरायटी है मेज़ की, ब्रेसिका की, पी की और वीट की। बहुत ही शानदार क्वेश्चन है जो ncert के फर्स्ट पेज पे एक इमेज दिया हुआ है, ncert के अंदर भी इसका इमेज दिया हुआ है P one five four two और सब बच्चे अपना आंसर लिख चुके हैं और इसका सही आंसर है पी, यानी कि ये जो वैरायटी है वो किसकी है, पी की है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं बच्चों। यहाँ पे आपको एक फिलिंग इन the blank दिया है और बताया गया है is the root of any plant breeding program. Genetic variability आएगा, mutation, micro propagation, testing and commercialization of new cultivator. तो आप अपना जो आंसर है बच्चों फटाफट अपना जो चैट बॉक्स है उसमें लिखते रहिए। आपके जो आंसर है वो रेगुलर चेक किए जा रहे हैं एंड जो बच्चे अपना सही आंसर दे रहे हैं इसका मतलब उन्होंने बहुत अच्छे से प्रिपरेशन कर रखी है। और इसका सही आंसर है genetic variability is the root of any plant breeding program. Plant breeding program से रिलेटेड भी क्वेश्चंस है, लेकिन that is a very very important term कि जेनेटिक वेरिएबिलिटी, क्योंकि हमें जर्म प्लाज्म को कलेक्शन करना है तो हमें डिफरेंट डिफरेंट वेराइटी जो कि जेनेटिकली डिफरेंट है लेकिन सेम ब्रीड से बिलोंग कर रही है, तो उनका कलेक्शन जो मेन रूट होती है कोई भी प्लांट ब्रीडिंग प्रोग्राम से।
नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, देखो अक्सर बच्चे ना इस पॉइंट पे बड़ा ही गलती कर देते हैं कि वो करेक्ट और इनकरेक्ट स्टेटमेंट को ढंग से नहीं पढ़ते। तो जब भी आपको क्वेश्चन मिलता है तो आप सबसे पहले किसको मार्क करोगे, इनकरेक्ट स्टेटमेंट आइडेंटिफाई करना है किसके रिस्पेक्ट में, semi dwarf variety of wheat के रिस्पेक्ट में। आपका टाइम मैंने स्टार्ट कर दिया है, चार ऑप्शन आपके सामने है कि ये वेराइटी जो है वो डिराइव हुई है वन I R eight से, इंटरनेशनल सेंटर ने इसको बनाया है वीट और maize improvement in Mexico, Norman Borlaug ने बनाया है और रिस्पॉन्सिबल है for green revolution. Incorrect statement बताना है आपको। चार ऑप्शन है और चारों में से एक ऑप्शन जो है वो गलत है, इसका मतलब तीन ऑप्शन बिल्कुल सही है। तो these varieties और derive from I R eighteen, ये गलत स्टेटमेंट है, बाकी ये तीनों स्टेटमेंट सही हैं। यानी कि सेमी ड्वार्फ वेराइटी जो वीट की है वो डेवलप की गई थी centre for wheat and maize improvement in Mexico. ये एक नेक्स्ट क्वेश्चन भी आपके आ सकता है। और इसके ऊपर किसने काम किया था, नॉर्मन ई बोरलॉग, इनको फादर ऑफ ग्रीन रेवोल्यूशन भी बोलते हैं, फादर ऑफ ग्रीन रेवोल्यूशन। ठीक है, तो सब बच्चे एक क्वेश्चन का और आंसर बता दीजिए, Indian father of green revolution कौन होगा जो कि नॉर्मन ई बोरलॉग को फॉलो करते हैं। हमारे इंडियन साइंटिस्ट का नेम सब बच्चे फटाफट अपने आ, जो चैट बॉक्स में उसमें लिख दो। आपका आंसर जो है वो मैं देख रही हूँ और ये भी देख रही हूँ कि कितने बच्चे सही आंसर कर रहे हैं और नहीं। ठीक है, चीटिंग करने वाले बच्चों का यहाँ पे कोई वो नहीं है, बट बी ऑनेस्टली आप अपना आंसर लिखते रहिए। और लास्ट ऑप्शन है कि ये जो है वीट वेराइटी जो सेमी ड्वार्फ वेराइटी है that is a responsible for green revolution. अब क्वेश्चन हमारे पास आएगा कि I R eight क्या है, तो इस क्वेश्चन का भी आंसर आप लिख सकते हैं। Indian father of green revolution का सही आंसर है M S Swaminathan. Next question है हमारे पास कि सेमी ड्वार्फ वेराइटी यानी कि वो भी किसकी, राइस की, इंट्रोड्यूस कब की गई थी इंडिया में, नाइनटीन सेवनटीन में, नाइनटीन एटी सिक्स में, नाइनटीन सिक्सटी सिक्स में, नाइनटीन सेवेंटी सिक्स में। तो सही आंसर सब बच्चे अपना जो है चैट बॉक्स में फटाफट लिख दीजिए और बताते भी रहिए कि ये जो क्वेश्चंस हैं ये तुम लोगों को आ रहे हैं नहीं आ रहे हैं, आ, मतलब किस तरह के क्वेश्चन है, क्या ये पॉइंट आपने as a M C Q point of view से सोचा था या नहीं। तो इसका सही आंसर है नाइनटीन सिक्सटी सिक्स। नेक्स्ट क्वेश्चन, आपको फिर से एक करेक्ट स्टेटमेंट करना है सैक्रम बारबेरी। तो एक तो पहला क्वेश्चन ये भी आ जाता है सैक्रम बारबेरी क्या है, ठीक है, और तो आपका इससे रिलेटेड चार ऑप्शन है कि ये नॉर्दर्न इंडिया में ओरिजिनेट हुआ था, हाई शुगर कंटेंट है, have a high yield per area of the field, presence of thicker stem है as compare to saccharum officerarum. ठीक है, तो चार स्टेटमेंट दिए हैं, तो आपसे दो तो यही पूछ लिए जाते हैं ये किसकी वेराइटी है, तो एक तो ये क्वेश्चन आपके सामने रहा है और बाकी की करेक्ट स्टेटमेंट आपको आइडेंटिफाई करना है with the respect of saccharum barberi, यानी कि तीन स्टेटमेंट गलत है, एक ही सही है बारबेरी के पर्सपेक्टिव। आपका टाइम जो है वो कंप्लीट हो चुका है और इसका सही आंसर जो है origin grown in northern India, यानी कि ये नॉर्दर्न इंडिया की वैरायटी है। और बाकी की जो स्टेटमेंट है वो सैक्रीफेरम के पर्सपेक्टिव सही माने जा रहे हैं, बाकी जो स्टेटमेंट है तीनों ये बारबेरी की पर्सपेक्टिव गलत हो जाएंगे। अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, सेलेक्ट करना है वापस से इनकरेक्ट स्टेटमेंट किसके बारे में, सैक्रेफा सैक्रम ऑफिसिनेरम में। ठीक है, चार ऑप्शन आपको दिए हैं। पहला ऑप्शन है did not grow well in a north India, it has low sugar content, it is a tropical cane and it had thicker stem. तो देखो ये सैक्रम बारबेरी और ऑफिसिनेरम जो है दोनों ही शुगर की वैरायटी, शुगर केन की वैरायटी है। एक नॉर्दर्न इंडिया में पाई जा रही है, एक साउदर्न इंडिया में, ठीक है, या साउथ इंडियन के अंदर। तो यहाँ पे आपको देखना है कि इसका सही आंसर क्या है, स्टेटमेंट इनकरेक्ट आपको आइडेंटिफाई करना है और इसका सही आंसर है कि जो ये लो शुगर कंटेंट है, ऐसा नहीं है, ये हाई शुगर कंटेंट है। ठीक है, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और ये कभी भी ग्रो नहीं कर सकते, नॉर्दर्न इंडिया क्लाइमेट उसके शूट नहीं करता, ट्रॉपिकल रहना और इसका जो है थिकर स्टेम है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, ये भी बहुत फेवरेट क्वेश्चन रहते हैं बच्चों नीट के, जिसके अंदर वैरायटी और प्लांट पूछा जाता है कॉलम बना के। तो आपके सामने चार वैरायटी है, सोनालिका है, प्रभानी क्रांति है, पूसा पूसा कोमल है और पूसा गौरव है। आपको सही प्लांट इसको सेलेक्ट करके कॉलम्स को मैच करना है और अपना आंसर जो है बच्चों चैट बॉक्स में आ जाना चाहिए। अगर ये क्वेश्चन अगर आप गलत पा रहे हो, देखो दो इंडेक्स आपके ncert के अंदर गिवन की गई है ना, तो वो दोनों के दोनों इंडेक्स आपको बहुत अच्छे से क्लियर होने चाहिए। और इसका सही आंसर जो है वो आपके सामने है, that is a first. अब फर्स्ट में क्या है, सोनालिका जो है वो किसकी है, वीट की है, और प्रभानी क्रांति जो है वो भिंडी है, पूसा कोमल जो है वो काउपी की वेराइटी है और पूसा गौरव जो है वो ब्रेसिका की है। अगर ये सारे ये सारा ये क्वेश्चन जो है ना वो फेवरेट जोन में आते हैं एन टी ए के, तो आप इन, इन दोनों इंडेक्स को बहुत अच्छे से लर्न करना करना करोगे आप। Next question, moong bean resistant to yellow mosaic virus and powdery जो mildew were introduced by tissue culture, selection, hybridization या म्यूटेशन। ये भी बहुत अच्छा क्वेश्चन है, ncert का एज it is statement दिया है कि मूंग बीन की एक वैरायटी होती है जिसके ऊपर येलो कलर का पाउडर लगा रहता है जो कि येलो मोजेक वायरस है, और इसको रिमूव करने के लिए, इसको डिजीज़ फ्री यानी कि इसको डिजीज़ फ्री बनाने के लिए ये कोशिश की गई है और इसका जो सही आंसर है वो रहेगा म्यूटेशन। इसको डिजीज़ फ्री करने के लिए हमने किसकी हेल्प ली है, म्यूटेशन। तो बेसिकली प्लांट ब्रीडिंग के अंदर हमें डिजीज़ फ्री या डिजीज़ रेजिस्टेंट करने के तीन तरीके होते हैं। या तो आप किस टेक्निक को यूज़ कर सकते हो, हाइब्रिडाइजेशन टेक्निक को, या फिर आप क्या करवा सकते हो, म्यूटेशन करवा सकते हो, या फिर आप ब्रीड करवा सकते हो किसके साथ, ब्रीडिंग विद Wild relative. देखो वाइल्ड जो वेराइटी होती है ना वो काफ़ी डिजीज़ रेजिस्टेंट होती है। तो इन तीनों में से कोई भी ऑप्शन आप सेलेक्ट करके प्लांट ब्रीडिंग के दौरान डिजीज़ रेजिस्टेंट वेराइटी प्रिपेयर कर सकते हो। तो मूंग बीन के लिए जो हमने किया है वो म्यूटेशन के थ्रू किया है, ncert में गिवन है, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और आपके आंसर जो है वो चैट बॉक्स में लगातार आने चाहिए। और डेफिनेटली मुझे ये तो फीडबैक चाहिए ही चाहिए होता है कि कैसी लग रही है आपको क्विज मेरे बच्चों। तो नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, प्लांट वेराइटी जो है वो Himgiri is a resistant to leaf and strip rust, bacterial blight, mosaic virus या वाइट रस्ट। ये भी ncert, प्योर ncert का क्वेश्चन है। हिमगिरी आपसे डायरेक्ट भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि किसकी वेराइटी है और किस डिजीज से ये रेजिस्टेंसी प्रोवाइड कर रही है। तो दो अच्छे क्वेश्चंस बन गए हमारे पास। तो ये आपके एक इंडेक्स से, प्योर इंडेक्स से लिया हुआ क्वेश्चन है, एन टी ए ने पूछा हुआ भी है, तो बहुत अच्छे से इस क्वेश्चन को अटेम्प्ट करना है। हिमगिरी वीट की वेराइटी है और डिजीज कौन सी है, leaf and strip rust. Next question, insect resistant. अब देखो क्या है कि ग्रीन रेवोल्यूशन के बाद हम लोगों को बहुत ज़्यादा फूड प्रोडक्शन की ज़रूरत थी, तो हमने ग्रीन रेवोल्यूशन मतलब आज़ादी के बाद की बात चल रही है, तो ग्रीन रेवोल्यूशन ले आए और उसके बाद में हम लोगों के पास बहुत सारी वैरायटी होगी, लेकिन डिजीज़ का क्या करें, तो फिर हम लोगों ने आ, कुछ कुछ टेक्निक के हेल्प लेके, जैसे हाइब्रिडाइजेशन, वाइल्ड रिलेटिव, ये म्यूटेशन का यूज़ करके हम लोगों ने डिजीज़ या इंसेक्ट रेजिस्टेंट वेराइटी प्रिपेयर की। तो यही पूछा गया है कि इंसेक्ट रेजिस्टेंट में होस्ट जो क्रॉप है may be due to morphological but not biochemical character, physiological not due to the morphological characteristics, biological but not due to the morphological characteristics, morpho, biochemical and physiological characters. तो आपको देखना है कि insect resistant in a host crop may be due to, किस तरीके से आप इंसेक्ट रेजिस्टेंट कर सकते हो। तो ये ncert का pure pure NCERT line है। सो, अगर आपको याद है तो वेल एंड गुड बच्चों, अगर नहीं है ना तो आप इमीडिएटली आप अपनी ncert खोल के इस स्टेटमेंट को अंडरलाइन कर दीजिए और इसका सही आंसर आएगा कि जब आपको किसी क्रॉप को इंसेक्ट रेजिस्टेंट करना है तो मॉर्फोलॉजिकल, बायोकेमिकल और फिजियोलॉजिकल तीनों कैरेक्टरिस्टिक्स पे काम कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, ये भी आपके ncert का स्टेटमेंट है, jassid in cotton to related to the following character of cotton, physiological है, बायोकेमिकल है, मॉर्फोलॉजिकल है, बायोकेमिकल एंड फिजियोलॉजिकल है। ये भी आपके ncert दिया हुआ है रेजिस्टेंट टू जैसिड कॉटन के अंदर, तो वो किस तरीके का चेंज है, फिजियोलॉजिकल है, बायोकेमिकल है, मॉर्फोलॉजिकल है, बायोकेमिकल एंड फिजियोलॉजिकल है। अगर आपको ये क्वेश्चन अभी नहीं भी आ रहा है तो कोई इशू नहीं, आप वापस से ncert रीड करके इसको इसको वापस से स्टार्ट कर देना, बट तुक्का मारने की कोई ज़रूरत नहीं है, नेगेटिव मार्किंग नहीं होना चाहिए। तो रेजिस्टेंट टू जैसिड जो है वो एक मॉर्फोलॉजिकल कैरेक्टरिस्टिक्स को शो करता है इन अ कॉटन के अंदर, ठीक है। Next question, hairy leaves in a cotton. देखो अभी अभी हम लोगों ने बात किया था कि मॉर्फोलॉजिकल कैरेक्टरिस्टिक्स है कॉटन का, तो hairy leaf in cotton provide the resistant किसके अगेंस्ट। अभी हमने वैसे ये क्वेश्चन अटेम्प्ट किया है, थोड़ा सा भी दिमाग लगाओगे तो आंसर आ जाएगा, जैसी फंगल इन्फेक्शन या सो फ्लाई एंड बॉलवर्म। तो इसका सही आंसर अभी हमने पहला क्वेश्चन किया है ncert का, ये पूरा स्टेटमेंट है, एक स्टेटमेंट के दो हिस्से करके आपके सामने एज ए क्वेश्चन के फॉर्म में रखे गए हैं बच्चों। तो हेरी लीव्स जो है कॉटन के अंदर वो रेजिस्टेंस से प्रोवाइड करती है किससे, जैसिड से, और hairy leaf that is a morphological characteristics, ठीक है। तो इस तरीके से आप थोड़ा सा कंबाइन करके क्वेश्चन, ये लाइन जो है ना ncert की है और मोस्ट ऑफ केस में बच्चा इस लाइन को as a M C Q point of view, as a question के पॉइंट ऑफ व्यू से नहीं करता है, जो सबसे बड़ी गलती है। आप ncert के हर एक लाइन से क्वेश्चंस जनरेट करने लग जाओगे तो आप देखोगे कि जो नीट के नाइन्टी क्वेश्चन है वो आपके बनाए हुए क्वेश्चंस में से ही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, smooth leaf and nectarless cotton variety do not attract bollworm, sawfly, fungi and bacteria. ये भी ncert का ही स्टेटमेंट है, इंसेक्ट रेजिस्टेंसी जो हम प्रोवाइड कर रहे हैं उसी पैराग्राफ से है, ठीक है। तो वो एक पैराग्राफ अपने आप में बहुत प्यारा है, उसमें बहुत अच्छे अच्छे क्वेश्चंस बन सकते हैं और बड़े ही स्ट्रेट फॉरवर्ड क्वेश्चंस है। तो जिस भी बच्चे ने अगर ncert को बहुत स्टेटमेंट केयरफुली पढ़ा है तो आंसर बिल्कुल सही आ रहा है उनका, अदरवाइज तो पंगे ही पंगे है। इसका सही आंसर है बॉलवर्म, ठीक है। ncert में लिखा हुआ है देख लो, नहीं लिखा हुआ है तो ncert खोल के इमीडिएटली आप चेक भी कर सकते हो। Next, resistant to cereal leaf beetle in the wheat is due to. Next चार ऑप्शन आपको दिए हैं, सॉलिड्स है, hairy leaf, high aspartic acid, smooth leaf trait. Resistant to cereal leaf beetle in a wheat is due to, तो कैसे करवाओगे? ये भी आपका ncert का इंसेक्ट रेजिस्टेंसी के अंदर ही चल रहा है, ये लाइन भी आपकी ncert में गिवन की हुई है। सही आंसर आना चाहिए और नहीं है तो स्किप करना एक बेस्ट ऑप्शन रहेगा, हेयरी लीव्स, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, एटलस सिक्सटी सिक्स, ये नीट का भी क्वेश्चन रहा हुआ है। क्या है? मेज वेराइटी है, बेरेसिका की वेराइटी है, या काउपी की वेराइटी है, या वीट वेराइटी है? तो आपको याद होना चाहिए, ncert में गिवन है, ठीक है। ये क्वेश्चन आप ऐसे नहीं कह सकते कि हमने नहीं पढ़े, या अगर आपने ncert को बहुत अच्छे से सुना, समझा एंड पढ़ा है तो ये क्वेश्चन आपके लिए बहुत बहुत आसान है। एटलस सिक्सटी सिक्स एक वेराइटी है और वो भी किसकी, तो इसका सही आंसर आएगा कि Atlas sixty six wheat variety with high protein content, ठीक है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रोकैरियोट बताना है जो कि as A S C P. पहले तो मुझे ये बताओ एस सी पी की फुल फॉर्म किस किस बच्चे को पता है, तो फटाफट आप क्या करो, एस सी पी का जो फुल फॉर्म है वो अपने चैट बॉक्स के अंदर मेंशन कर दो ताकि मुझे भी पता चले कि एस सी पी बिल्कुल सही आंसर आ रहा है। एस सी पी मतलब सिंगल सेल प्रोटीन। आपको बताना है इन चार ऑप्शन में कौन सा प्रोकैरियोट है जो कि एस सी पी की तरह हम लोग यूज करते हैं, स्पाइरुलिना, स्ट्रेप्टोकोकस, फ्रैंकिया या राइजोबियम। चार ऑप्शन आपके सामने, बहुत ही आसान क्वेश्चन है।
अगर ये क्वेश्चन भी आपका गलत हो रहा है तो भाई बच्चों बहुत ध्यान से पढ़ने की ज़रूरत है, अभी भी तुम सिलेक्शन से दूर हो, यानी कि ये बहुत बेसिक क्वेश्चंस हैं जो आपके सही ही होने चाहिए, ठीक है। तो स्पाइरुलिना जो है सिंगल सेल माइक्रोब है या प्रोकैरियोट है जो कि प्रोटीन एज ए सोर्स की तरह यूज़ किया जाता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, सोमा क्लोन्स कैसे ऑब्टेन करेंगे आप, ठीक है, जेनेटिक इंजीनियर से, टिश्यू कल्चर से, प्लांट ब्रीडिंग से या इरिगेशन से। सही आंसर चैट बॉक्स में। सोमा क्लोन भी ncert में गिवन टर्म है और आपको ये भी पता होना चाहिए कैसे बनता है। क्लोन्स आपको पता है एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन से बनना है, यहाँ पे सोमा क्लोन वर्ड यूज किया जा रहा है क्योंकि एक जैसे क्लोन बन रहे हैं मदर प्लांट से, ठीक है। तो इसका सही आंसर जो है वो आएगा सेकंड, टिश्यू कल्चर, ठीक है। टिश्यू कल्चर के थ्रू हम क्या प्रोड्यूस करते हैं, सोमा क्लोन हम प्रोड्यूस करते हैं। टिश्यू कल्चर में हम कोई प्लांट है उसका एक पार्ट लेते हैं जो कि हमारे लिए क्या रहता है, एक्स प्लांट, और इसको हम किसी न्यूट्रिटिव सॉल्यूशन के अंदर डाल के उसको ग्रो करवाते हैं, वो क्या बन जाता है, कैलस बन जाता है। और इस कैलस को जब हम लोग अलग अलग टुकड़ों में डालते हैं और इनसे अगर प्लांट प्रिपेयर हो जाते हैं तो ये प्लांट आपस में क्या कहलाएंगे, सोमा क्लोन्स कहलाएंगे, क्योंकि इनका जेनेटिकल मटेरियल जो पेरेंट प्लांट है उसके जस्ट एग्जैक्टली मैच कर रहा है। Next question, culturing meristem of banana, sugar cane और potato is primarily significant to produce virus free plant, hybrid vigour, somatic hybridization, specific meristematic tissue. तो आपको कल्चरिंग करना है मेरिस्टेम किसका, बनाना का, शुगर केन का और पोटैटो का। तो आपका जो सिग्निफिकेंस रहेगा इसमें क्या सिग्निफिकेंस रहेगा तो आपको ये बताना है। यानी कि हम टिश्यू कल्चर में हम क्या परफॉर्म कर रहे हैं, मेरिस्टेमेटिक टिश्यू कल्चर, तो उससे हमें क्या बेनिफिट होने वाला है, ठीक है। तो इसका बेनिफिट होगा कि जो मेरिस्टेमेटिक रीजन होता है वहाँ पे वायरस अफेक्ट नहीं करते। तो ऐसे अगर मेरिस्टेमेटिक टिश्यू को लेके अगर माइक्रो प्रोपगेशन करते हो तो जो बनने वाले प्लांट जो होंगे वो कैसे होंगे, वायरस फ्री होंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन, आपको इनकरेक्ट ऑप्शन को सिलेक्ट करना है अबाउट the tissue culture. पहला ऑप्शन है कि virus free part of plant क्या है, फ्लावर है। Plant cell without cell wall को क्या बोला जाता है, protoplast. Capacity to generate a whole plant, इस टर्म को बोला जाता है टोटिपोटेंसी। जेनेटिकल आइडेंटिकल जो होते हैं उनको हम बोलते हैं सोमा क्लोन। टिश्यू कल्चर के पर्सपेक्टिव आपको गलत स्टेटमेंट बताना है, इसका मतलब एक ऑप्शन गलत, तीन सही है। तो यहाँ आपके एक नहीं बल्कि चार चार क्वेश्चन आपके क्लियर होने वाले हैं। देखो एक ही क्वेश्चन के अंदर जो ऑप्शन भी आपको बहुत अच्छे से समझने हैं, सही क्यों है और गलत क्यों है। तो इसका सही आंसर है first, virus free plant, part of plant flower नहीं होता। अभी भी मैंने बताया था लास्ट क्वेश्चन में वायरस फ्री प्लांट क्या होता है, मेरिस्टेम होता है। इसके अलावा ये भी सही है, अगर प्लांट सेल से सेल वॉल को रिमूव कर दें तो पीछे जो बचता है that is a protoplast. एक टिश्यू या सेल की वो कैपेसिटी जिससे कि पूरा का पूरा कंप्लीट ऑर्गेनिज्म जो है वो डेवलप हो जाए, ऐसी कैपेसिटी को हम टोटिपोटेंसी बोलते हैं। और जो जेनेटिकली आइडेंटिकल होते हैं उनको सोमा क्लोन्स बोला जाता है। अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, सोमेटिक हाइब्रिडाइजेशन। ये भी एक बहुत ही अच्छी सी टेक्निक है जो तुम्हारी ncert में गिवन है। कैसे करोगे? रिकॉम्बिनेंट करोगे डी एन ए टेक्नोलॉजी को, chromosome doubling in androgenic culture, fusion of two protoplast of different variety of the plant and grafting between the two variety. तो इनमें से एक ऑप्शन सही है, बाकी तीन गलत है। किसके पर्सपेक्टिव? Somatic hybridization. Somatic hybridization एक ऐसी टेक्निक है जिसके अंदर हम लोग कुछ ऐसे स्पेसिफिक प्रोसेस करके एक बहुत ही अलग और बहुत ही डिफरेंट वेराइटी प्रिपेयर करते हैं, जिसके अंदर एक वेराइटी सोमेटिक हाइब्रिडाइजेशन हमने बना भी चुके हैं, पोमेटो। इसका सही आंसर है fusion of top two protoplast of different variety of plant. देखो पोमेटो के अंदर हम टमाटर और आलू दोनों की सेल्स को फ्यूज़ करके हमने पोमेटो बनाया है, और जिसके अंदर नीचे आलू और ऊपर टमाटर लगते हैं। इस तरीके की एक सोमेटिक हाइब्रिड वेराइटी हम लोगों ने प्रिपेयर की है। Germ plasm, next question, can be collected from the any many sources where the preferred source to develop disease resistant। ये बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। देखो हम लोग जर्म प्लाज्म में सारी वेराइटीज़ को कलेक्ट करते हैं, लेकिन किस वेराइटी को कलेक्ट करें ताकि हम डिजीज रेजिस्टेंट वेराइटी को प्रिपेयर कर सकें। चार ऑप्शन है, वाइल्ड वेराइटी को, plantlet from the culture experiment, improved variety या कोई भी लोकल वेराइटी लेके आप ये काम कर सकते हो। तो ये क्वेश्चन जो है सिर्फ थोड़ा सा दिमाग लगा के आप करोगे तो बहुत ही ईजिली सॉल्व हो जाएगा। अगर आपका कॉन्सेप्ट बहुत अच्छे से क्लियर है तो सही आंसर जो है ना बच्चों आपको ऐसे चमकता हुआ दिखाई देता है, ठीक है। जैसे आपके आंसर जो है ना मुझे चैट बॉक्स में चमकते हुए दिखाई दे रहे हैं कि कितने बच्चे हैं जो सही कर रहे हैं। इसका सही आंसर है वाइल्ड वेराइटी। मैंने पहले भी बताया था कि वाइल्ड वेराइटी का हम यूज़ करते हैं डेवलप करने के लिए डिजीज रेजिस्टेंस वेराइटी को। अब आता है next question, which one of the following is not improved variety of flat bean. चार ऑप्शन है, Pusa Sam three, Pusa Swamin, Pusa Sam two, none of these. सही आंसर आपका आना चाहिए। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, सीधा इंडेक्स से पूछा हुआ है, दो इंडेक्स आपके पास गिवन की हुई है, तो बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। और I am damn sure कि मैक्सिमम बच्चे इस क्वेश्चन का आंसर गलत नहीं कर सकते, क्योंकि अगर आपको वो दोनों इंडेक्स याद है तो पॉसिबल ही नहीं है कि आप गलत करोगे।
आपको नहीं है वो पहचाननी है। तो इसका सही आंसर रहेगा पूसा स्वामिनी, ठीक है। ये नहीं है, पूसा सैम टू और सैम थ्री जो है फ्लैट बीन की वेराइटी है, ठीक है। अब आता है next question, protoplast of different cell can made to fuse with the help of. ये आपका ncert से बाहर का क्वेश्चन है, इसको आपको नोट करना है। एक बार ये क्वेश्चन पूछा हुआ है, इसीलिए मैंने यहाँ पे डाला है ये क्वेश्चन कि दो प्रोटोप्लास्ट आपको पता है, ये एक प्लांट सेल होगी, ये दूसरी प्लांट सेल होगी, इन दोनों का हम लोगों ने सेल वॉल को क्या कर दिया, रिमूव कर दिया। सेल वॉल को हम लोगों ने क्या कर दिया, रिमूव। तो ये पीछे क्या बच गया, प्रोटोप्लास्ट। और इन दोनों को जब हम फ्यूजन कर देंगे तो हमारे पास सोमेटिक हाइब्रिडाइजेशन टेक्निक परफॉर्म हो जाएगी। तो अब क्वेश्चन है कि ये दोनों प्लास्ट को फ्यूज हम करने के लिए कुछ तो चाहिए, क्या चाहिए हमें? पॉलीइथाइलिन ग्लाइकोन चाहिए, सोडियम बाइकार्बोनेट चाहिए, कैल्शियम क्लोराइड चाहिए, एच सी एल चाहिए। तो ये आपके ncert में डायरेक्ट गिवन नहीं है, लेकिन फ्यूजन आपको पूछा है तो एक बार ये क्वेश्चन पूछा गया है, इसीलिए आपसे पूछा जा रहा है। तो नहीं आता ना जब बच्चों आपको, तो उसको स्किप करना आपके लिए बेस्ट ऑप्शन होता है। तुक्का मारना ज़रूरी नहीं है, क्योंकि आप जिस पोस्ट के लिए प्रिपरेशन कर रहे हो वहाँ पे आप किसी भी पेशेंट को तुक्के से तो एटलीस्ट ट्रीट नहीं कर सकते हो ना, तो आपकी हैबिट में ही नहीं होना चाहिए, स्किप कर दो। तो इसका सही आंसर आएगा पॉलीइथाइलिन ग्लाइकोन, ठीक है। अब आता है नेक्स्ट क्वेश्चन, ये मैंने आपको बता ही दिया, पोमेटो जो है वो एक एग्जाम्पल है किसका, पैरासेक्सुअल हाइब्रिडाइजेशन का है, सेक्सुअल हाइब्रिडाइजेशन का है, या इंटर स्पेसिफिक हाइब्रिड का है, या इंट्रा वेराइटल हाइब्रिडाइजेशन का है। तो आपको पता होना चाहिए कि पोमेटो जो है ना वो एक एग्जाम्पल है, सबको पता है सोमेटिक हाइब्रिडाइजेशन का, लेकिन सोमेटिक हाइब्रिडाइजेशन को और किस नाम से जाना जाता है, मेनली क्वेश्चन ये है। तो ncert ने पोमेटो के बारे में दिया है, लेकिन उसको सोमेटिक हाइब्रिडाइजेशन ही लिखा है। इसका सेकंड नेम जो है वो क्या बोला जाता है, ये भी हो सकता है तुम्हें ना आए, लेकिन इसको बोला जाता है पैरासेक्सुअल हाइब्रिड। पैरासेक्सुअल हाइब्रिड में ये कौन सी टेक्निक है, तो आप याद रखना ये नॉन सेक्सुअल मैकेनिज्म है ऑफ, जिसके अंदर हम क्या करते हैं, transferring genetic material by fusion of cells of different characteristics या वेराइटीज, कुछ भी कर सकते हो। तो इस टेक्निक को हम पैरासेक्सुअल हाइब्रिड बोलते हैं, नहीं पता तो इसको नोट कर लेना बच्चों। अब आते हैं हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, which of the following is generally used to induce mutagens in a crop plant. ठीक है, U V rays, X rays, alpha particle, gamma rays. तो यहाँ पे अक्सर कंफ्यूज हो जाओगे अगर ncert को बहुत ध्यान से पढ़ा है तो, क्योंकि आपके दिमाग में चल रहा होगा कि भाई ये सारे ही म्यूटाजन के लिए रिस्पॉन्सिबल है, लेकिन ये एक स्पेसिफिक किसके लिए पूछ रहा है बच्चों, क्रॉप के लिए पूछ रहा है। तो बहुत ध्यान से इस क्वेश्चन को अटेम्प्ट और आंसर करना है। तो यहाँ पे पूछा गया है स्पेसिफिक क्रॉप के पर्सपेक्टिव, तो इसका सही आंसर आएगा गामा रेज जिस या फिर कोबाल्ट सिक्सटी, ठीक है। तो ये आपके ncert में गिवन है, तो ध्यान से पढ़ लेना, आपको मिल जाएगा आंसर। जया और रत्ना फेवरेट एग्जाम्पल रहा हुआ है। पूछा गया है कि ग्रीन रेवोल्यूशन के दौरान ये प्रिपेयर की गई थी, इंडिया के अंदर ये किस चीज़ की वैरायटी है, मेज़ की है, वीट की है, राइस की है या बाजरा की है। देखो एक पर्टिकुलर टाइम दिया जाता है आपको एक क्वेश्चन के साथ ही, उस टाइम के अंदर फिफ्टीन सेकंड का टाइम है, इस टाइमिंग के अंदर ही आपको अपना आंसर आना चाहिए, ठीक है। ऐसी ज़बरदस्त प्रिपरेशन होनी चाहिए आपकी, ठीक है। तो ग्रीन रेवोल्यूशन के दौरान जया और रत्ना बेसिकली वेराइटी है किसकी, राइस की, ठीक है। Next question, breeding of crops with a high level of mineral, vitamins and protein. तो क्या बोलेंगे इस टेक्निक को, biofortification, biomagnification, somatic hybridization, micro propagation. ये चारों टर्म्स ही अपने आप में बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि इन टर्म्स पे भी क्वेश्चंस आ जाते हैं अक्सर, लेकिन आपको पता होना चाहिए यहाँ पे हम ब्रीडिंग कर रहे हैं किस लेवल पे, कि हाई लेवल में मिनरल, विटामिन एंड प्रोटीन होना चाहिए। आंसर बिल्कुल सही होना चाहिए, ये आंसर गलत नहीं होना चाहिए। अगर होता है तो खुद ही अपने आप की रसीद लो, ठीक है। बायोफोर्टिफिकेशन टेक्निक है। बायोमैग्निफिकेशन में हम क्या करते हैं, बायो नॉन डिग्रेडेबल सब्सटेंस जो हर एक ट्रॉपिक लेवल में इंक्रीज होते हैं इन फूड चेन, तो उसको हम बायोमैग्निफिकेशन बोलते हैं। सोमेटिक हाइब्रिडाइजेशन आपको पता है, माइक्रो प्रोपगेशन ये tissue culture. Next question, by which method was a new breed Hisardale of sheep formed by the using Bikaneri Aviz and Merino rams. तो ये क्वेश्चन तो यही आ जाएगा कि ये कैसे बनी है, ऐसे बनी है। तो ये बेसिकली पूछा गया है ये एक मेथड कौन सा है, क्रॉस ब्रीडिंग है, इन ब्रीडिंग है, आउट ब्रीडिंग है या म्यूटेशनल ब्रीडिंग है। तो देखो ये क्वेश्चन आपको डायरेक्ट क्वेश्चन देके ऑप्शन या ऑप्शन देके क्वेश्चन कैसा भी पूछा जा सकता है, ठीक है। तो आपको यहाँ पे बहुत सही से दिमाग लगा के इस क्वेश्चन का आंसर करना है। हेसरडेल जो है वो एक क्वेश्चन तो ये बन जाएगा शीप का है, किससे बनी है, बीकानेरी एविज और मेरिनो रैम्स की है, और ये इसका जो बनाने का मेथड है that is example of inbreeding, ठीक है। इन ब्रीडिंग में हम टू डिफरेंट ब्रीड के अंदर कंट्रोल्ड मेटिंग करते हैं, उसको बोलते हैं inbreeding. Next question, incorrect statement को आइडेंटिफाई करना है। पहला है option inbreeding increase the homozygosity, second है inbreeding is essential to evolve pure line in animal, third option है inbreeding select harmful recessive gene that reduce the fertility and productivity, inbreeding help in accumulation of superior gene and elimination of undesirable genes. तो आपको इसके अंदर इनकरेक्ट देखना है, बाकी इनब्रीडिंग के पर्सपेक्टिव स्टेटमेंट सही है, ये सही है, ये सही है, ये सही है, ये स्टेटमेंट गलत है, क्योंकि इनब्रीडिंग के अंदर क्या है, प्योर लाइन को मेंटेन किया जाता है। इनब्रीडिंग डिप्रेशन के अंदर जो फर्टिलिटी जो है रिड्यूस होती है, तो ये इनकरेक्ट स्टेटमेंट हो जाएगा। Next question, fish in a culture fishery in India are. देखो फिशरी के अंदर हम क्या करते हैं, पूरा एक इंडस्ट्री होती है फिशरी, जिसके अंदर हम फिश या क्रस्टेशियन या फिर एक एनिमल्स को लेके उनको ग्रो करवाते हैं, उनका कल्टीवेशन करवाते हैं। तो इंडिया के अंदर हम बेसिकली फिशरी के अंदर किसका यूज़ करेंगे, सैल्मन, रोहू को, रोहू कतला को, कतला मैगौर को, या सैल्मन या कतला को। सही आंसर जो है आप लिख दीजिए। टाइम आपका स्टार्ट में हो चुका है बच्चों। यानी कि इंडिया के अंदर अगर हम लोग फिशरी कल्चर परफॉर्म करना चाहते हैं तो इनमें से कौन से फिशेज है जो हम सिलेक्ट करेंगे, तो बहुत ध्यान से इस क्वेश्चन को अटेम्प्ट करो। ncert में गिवन है तो कोई ऐसा नहीं है कि आउट ऑफ ncert हम लोग कुछ डिस्कशन कर रहे हैं, और इसका सही आंसर है रोहू और कतला इंडिया में यूज़ किया जाएगा। Next question, maize hybrids have been developed for higher amount of methionine, lysine, leucine या cysteine. These are amino acid. Maize के अंदर हमें हायर अमाउंट बनाना है कौन से अमीनो एसिड का, ncert में गिवन है। तो ये भी एक अच्छा क्वेश्चन है जो कि अक्सर बच्चों की नज़रों से छुप जाता है, इसीलिए मैंने इस क्वेश्चन को सिलेक्ट किया है आपके लिए। एंड ये क्वेश्चन आपका सही होना चाहिए अगर आपने ncert को बहुत केयरफुली रीड किया है। लाइसिन रिच मेज को हमने प्रिपेयर किया है हाइब्रिडाइजेशन से। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि इन चार में से एक वैरायटी को आपको आइडेंटिफाई करना है जो कि अमेरिकन ब्रीड ऑफ पोल्ट्री के अंदर देखने को मिलती है। लेग हॉर्न है, सलमेटर्स है, या एग्सबर्गर है, या मैक्सिको रैम्प्स है। ठीक है, तो आपको मैक्सिन रम्पी बोला जाता है इसको। आपको इनमें से चार में से एक सिलेक्ट करना है जो अमेरिकन पोल्ट्री फॉर्म के अंदर देखने को मिलती है, यानी कि एग्जोटिक ब्रीड देखनी है आपको किसकी, चिकन की। और लेगहॉर्न आपका डायग्राम भी I think ncert में गिवन किया हुआ है। तो leghorn is example of an American breed of poultry. Next question, which of the following is a marine fish? Rohu, hilsa, catla या कॉमन क्रैम्प। आपको पहचानना है कि इनमें से कौन सी फिश जो है मेराइन फिश है। तो बच्चों ये क्वेश्चन तो बहुत आसान है, ncert में गिवन है। यानी कि हम फिशरी के अंदर क्या करते हैं, डिफरेंट डिफरेंट जो फिशेज हैं उनको ग्रो करवाते हैं। तो कोई भी फिश ले सकते हैं, एग्जॉटिक भी ले सकते हैं और इंडियन भी ले सकते हैं। तो हिल्सा जो है वो एक मेराइन फिश है। आपको फ्रेश फिश के बारे में पता होना चाहिए और मेराइन फिशेस के बारे में भी पता होना चाहिए। Which one of the following product of apiculture जो कि कॉस्मेटिक और पॉलिशेस में हम यूज़ करते हैं, हनी, ऑयल, वैक्स या रॉयल जेली। देखो एपीकल्चर में बेसिकली नाम से पता चल गया होगा कि यहाँ पे हम कल्टीवेशन करते हैं किसका, हनी, उसका हनी बी का। ठीक है, तो उसको बोलते हैं, यानी कि कल्चर करना किसका, हनी बी का, उस स्ट्रीम को बोलते हैं एपीकल्चर। और एपीकल्चर से हमें मेनली दो इंपॉर्टेंट प्रोडक्ट है, हनी और वैक्स मिलते हैं। और वैक्स का हम यूज़ करते हैं कॉस्मेटिक या पॉलिशिंग में। Honey as a traditional medicine के फॉर्म में हम यूज़ करते हैं, डायरेक्ट भी यूज़ कर सकते हैं।
होल्स्टीन फ्रीजन, ब्राउन स्विस और जर्सी, ये ब्रीड है किसकी? एग्जोटिक ब्रीड है काउ की, एग्जोटिक ब्रीड है गॉट की, एग्जोटिक ब्रीड है पोल्ट्री की या एनिमल हस्बेंड्री साइंटिस्ट है। तो आपको ये पहचानने हैं कि ये तो अच्छा क्वेश्चन है, पूछा हुआ भी है, नीट का ही क्वेश्चन है। तो आपको कुछ स्पेसिफिक कैटल्स हैं जिनकी ब्रीड्स जो है आपको याद रखनी है, ठीक है। तो आपको पहचानना है कि ये जो ब्रीड्स है वो बेसिकली एग्जोटिक है और वो भी किसकी? काउ की। इसका सही आंसर है फर्स्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन आते हैं, एक्वाकल्चर क्या होता है और इसमें किसकी रेयरिंग और मैनेजमेंट किया जाता है? मोलस्कस या फिर क्रस्टेशियंस का, ओनली फिशेस का, economically useful aquatic plant and animal या ओनली एक्वेटिक प्लांट। देखो तीन टर्म्स आती है, एक फिशरी आती है, एक एक्वाकल्चर आती है और एक आता है पिसिकल्चर, ठीक है। तो पिसिकल्चर में हम बेसिकली सिर्फ और सिर्फ फिशेस का ही रियरिंग करते हैं। एक्वाकल्चर के अंदर हम लोग एक स्पेसिफिक एनिमल का रियरिंग करें ऐसा ज़रूरी नहीं है, तो हम एक्वेटिक प्लांट और एनिमल दोनों की रियरिंग करते हैं। और फिशरी कल्चर के अंदर आप फिशेज, मोलस्कस या क्रस्टेशियंस इन सब का कल्चर कर सकते हो। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इन ब्रीडिंग डिप्रेशन जो हम लोग पहले टर्म यूज़ कर रहे थे ये किससे रिलेटेड है? Increase fertility and productivity, increase milk production, reduce fertility and productivity और लास्ट ऑप्शन है हमारे पास रिड्यूस मिल्क प्रोडक्शन। तो इन ब्रीडिंग डिप्रेशन पहले तो आपको पता होना चाहिए कि कैसे आता है और इन ब्रीडिंग डिप्रेशन से क्या होता है। देखो जब हम किसी एक ही ब्रीड में फोर टू फाइव जनरेशन तक अगर हम मेटिंग करवा रहे हैं तो उससे क्या इंड्यूस होती है? इनब्रीडिंग डिप्रेशन। और जब इनब्रीडिंग डिप्रेशन आ जाता है किसी ब्रीड में तो उस ब्रीड की जो फर्टिलिटी है और प्रोडक्टिविटी डाउन हो जाती है, ठीक है। Next question, which of the following is example of cross breed? Cross breed का एग्जाम्पल आपको आइडेंटिफाई करना है, म्यूल, हिल्सा, हिसडेल या सनीवाल। तो ये भी मैंने आपको थोड़ी देर पहले ही क्वेश्चन को मतलब कैसे ही पूछा जा सकता है, आपके सामने जो अभी एट टाइम पे क्वेश्चन है वो ऑप्शन के फॉर्म में भी मिल सकता है और जो ऑप्शन है वो एज ए क्वेश्चंस के फॉर्म में भी मिल सकते हैं। तो इनमें से आपको पहचानना है कि क्रॉस ब्रीडिंग का एग्जाम्पल कौन सा है। Cross breeding between the two different breed होता है, तो इसका एग्जाम्पल है हमारे पास हिसडेल, जो बीकानेरी एविस और मेरिनो रैम्स के बीच में हुआ था। आर्टिफिशियली ब्रीडिंग करवानी है हमें कैटल्स के अंदर, तो क्या करना चाहिए? चार ऑप्शन दिए हैं, artificial insemination, super ovulation, embryo transfer, Moet का यूज़ कर सकते हैं, सभी चीज़ों का हम यूज़ करते हैं ऑल ऑफ these. तो बच्चों इसका सही आंसर बता दो क्या होगा। ये बहुत आसान क्वेश्चन है क्योंकि ये टेक्निक भी आपके एनिमल ब्रीडिंग के अंदर गिवन की हुई है, आर्टिफिशियल ब्रीडिंग, तो इसमें आ जाएंगे आपके सारे के सारे ऑप्शन सही। आर्टिफिशियल इंसेमिनेशन यानी कि सुपर बुल की हमें ज़रूरत पड़ेगी, उसके सीमेन की ज़रूरत पड़ेगी, सुपर ओव्यूलेशन भी चाहिए, एफ एस एच, एम्ब्रियो का ट्रांसफर, और ये टेक्निक हमारी मॉइट रहती है, तो सारे ऑप्शन इसके अंदर सही होंगे।
Next question, multiple ovulation embryo transfer technique is related to. ठीक है, तो इस टेक्निक को हम एक और भी नाम देते हैं, मोइट के नाम से जाना जाता है। तो एक ये भी टर्म आ जाता है, what is a MOIT, तो आपको एक्सपेंड करने के लिए भी पूछा जा सकता है। इसमें हम क्या करेंगे, ट्रांसफर करेंगे सुपर एम्ब्रियो को, ट्रांसफर करते हैं सुपर एग्स को, सुपर ओवुलेशन एंड एम्ब्रियो का ट्रांसफर करते हैं, और लास्ट ऑप्शन है बोथ ए एंड बी। तो बहुत ही ध्यान से ऑप्शंस पढ़ने हैं, then answer करना है, जल्दबाजी करने की ज़रूरत नहीं है। टाइम को थोड़ा मैनेज करना है, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि आप जल्दबाजी में आंसर गलत कर दें। ठीक है, तो इस क्वेश्चन का जो हमारे सामने सही आंसर क्या है वो है कि मोइट के अंदर हमें सुपर ओवुलेशन करना है, किसकी हेल्प से, एफ एस एच की हेल्प से, जिससे सिक्स टू एट एग्स बन जाएंगे। एंड then हम लोग आर्टिफिशियल इंसेमिनेशन करवा के क्या बना लेंगे, जाइगोट, और उनसे क्या बनेंगे, एम्ब्रियो, और फिर एम्ब्रियो को हम लोग क्या करेंगे, ट्रांसफर करेंगे सेरोगेट मदर में। नेक्स्ट क्वेश्चन में येलो मोजेक वायरस रेजिस्टेंसी प्रभानी क्रांति जो बिलोंग है किसकी है, भिंडी की है, बार्ले की है, चिली की है या कॉलीफ्लावर की है। ये भी बहुत अच्छा क्वेश्चन है। प्रभानी क्रांति पे कई बार क्वेश्चन पूछे हुए हैं, तो ये एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टर्म है जो आपको याद रखनी होगी। प्रभानी क्रांति पहली बात है बनी कैसे है और ये किसकी वैरायटी है और इसको बनाने के लिए हमने किससे इसको डिजीज रेजिस्टेंस बनाया है। तो एक ही क्वेश्चन में कई सारे क्वेश्चन निकल के आ रहे हैं। तो बेसिकली प्रभानी क्रांति जो है भिंडी की वैरायटी है और डिजीज रेजिस्टेंसी हमने किससे प्रोवाइड किया है, येलो मोजेक वायरस से। कैसे की है, वाइल्ड रिलेटिव से इसको ब्रीड करवा के बनाई है। ठीक है, अब आता है नेक्स्ट क्वेश्चन, बिगेस्ट जो इम्पोर्टेंस है किसकी प्लांट ब्रीडिंग की, वो क्या है, availability of desirable gene in the crop and its wild relative, infrastructures, trained man power and transfer of gene from the unrelated source. तो हमें जो सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ हमें प्लांट ब्रीडिंग के लिए चाहिए होती है, आपको इन चारों में से जो है वो सिलेक्ट करनी है। सही आंसर आपके ncert में आ सक आ ncert में भी गिवन किया है और सही आंसर आप अपने चैट बॉक्स में भी लिखते रहिए। और क्वेश्चंस का लेवल, क्वेश्चन का स्टैंडर्ड और क्वेश्चन कैसे लग रहे हैं ये बिना कहे आपको फीडबैक दे देना चाहिए बच्चों। अगर ये क्विज आपको ऐसे अच्छी लग रही है तो मेरी कोशिश रहेगी आपकी नीट एग्जामिनेशन तक मैं रेगुलर सारे चैप्टर अड़तीस चैप्टर आएंगे आपके नीट एग्जामिनेशन में, तो सारे चैप्टर्स के क्विज आपके सामने लेके आऊँगी। और अगर आप इसी तरीके से कॉपरेट करते रहोगे और अच्छे से आंसर करते रहोगे, अच्छा फीडबैक मुझे मिलता रहेगा, तो आपको एक टाइम टेबल भी गिवन कर दिया जाएगा जिसमें बता दिया जाएगा कि इस डेट को इस तरह की क्विज होने वाली है इस चैप्टर की। तो हमें प्लांट ब्रीडिंग के लिए सबसे इंपॉर्टेंट क्या चाहिए, desirable gene in a crop और वाइल्ड रिलेटिव चाहिए। Next question, बर्ड फ्लू वायरस, इसको एवियन इन्फ्लुएंजा के नाम से भी जानते हैं और आपको पहचानना है इसमें से कौन सा है। H five N one, Haemophilus influenza, H I V या राइनो वायरस। तो बर्ड फ्लू वायरस आपको पता होना चाहिए क्या है। ncert ने ब्लड फ्लू वायरस दिया है, उसका नाम नहीं बताया कौन सा है। इसको एवियन इन्फ्लुएंजा भी बोला जाता है। इसके अलावा आपसे ये भी पूछा जा सकता है कि आ, ये बेसिकली क्या है, तो ये H five N five H five N one variety है किसकी, ब्लड ब्लड फ्लू वायरस की। Next question, which of the following is correctly matched आपको बताना है। Sericulture, fish, aquaculture, mosquito, apiculture, honey bee, pisciculture, silk. तो करेक्टली मैच यानी कि तीन गलत एक सही है, बहुत ध्यान से मैच करना। यहाँ पे सारे कल्चर्स को एक साथ लाइन अप कर दिया मैंने, sericulture, aquaculture, apiculture and pisciculture. तो वैसे तो प्रीवियस क्वेश्चंस क्वेश्चंस में हम लोगों ने इन टर्म्स के बारे में सुना था, बट आपको कितना याद रहे I don't know, but इसका सही आंसर रहेगा एपीकल्चर, हनी बी का रियरिंग और उसका मैनेजमेंट आता है। सेरिकल्चर में हम जो है सिल्क मॉथ को हम यूज़ करते हैं। एक्वाकल्चर के अंदर हम plant, aquatic animal, aquatic plant का रियरिंग करते हैं और पिसिकल्चर में स्पेसिफिक फिशेज का। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आपके सामने बताया गया है कि जो सेमी ड्वार्फ वैरायटी किसकी, वीट, कहाँ, मैक्सिको में, किसने इन्वेंट की थी? नॉर्मन ई बोरलॉग ने, हर्बर्ट बोयर ने, विलियम हार्वे ने, टाइफॉइड मैरी ने। तो आपको बताना है कि मैक्सिको के अंदर सेमी ड्वार्फ वैरायटी किसकी, वीट की, किसने। तो ये भी एक वर्ल्ड लेवल पे ग्रीन रेवोल्यूशन का एक बहुत बड़ा एग्जाम्पल था जो कि किसने किया था। आपको ये क्वेश्चन भी प्रीवियस क्वेश्चन के अंदर मैंने डिस्कशन किया हुआ है, आना ही आना चाहिए, मतलब हंड्रेड एंड वन परसेंट सही होने के अलावा कोई ऑप्शन नहीं है। इसका सही आंसर आ जाएगा Norman E Borlaug, father of green revolution. Next question, the breeding carried out between the animals of different breed, इसको हम क्या बोलते हैं? Out crossing, cross breeding, in breeding, both A and B. ये भी आपसे देखो, आपने एक ही चीज़ देखी होगी, एक ही क्वेश्चन को उलट पुलट करके कैसे भी आपके सामने प्रेजेंट किया जा सकता है। तो ज़रूरी नहीं है हर बार क्वेश्चन हमें ncert की प्योर ऑनलाइन से मिले, उसको किसी तरीके से मॉडिफाइड करके आपके सामने प्रेजेंट किया जा सकता है। जब दो ब्रीड के बीच में होता है तो उसको हम क्या बोलते हैं, क्रॉस ब्रीडिंग। हिस्सरडेल इसका एग्जाम्पल था। Next question, crossing of individual to different species, और जिससे हाइब्रिड बनता है, दो डिफरेंट स्पीसीज की बात चल रही है तो इसको बोलते हैं inter specific hybridization, inter varietal hybridization, intergeneric hybridization या इंट्रा वेराइटल हाइब्रिडाइजेशन।
ठीक है, ये दो ऑप्शन अलग अलग है, वो इंटर है और इंट्रा वेराइटल है, तो बहुत ध्यान से देखना है। यहाँ पे आपको दो डिफरेंट स्पीसीज के बीच में जब हम हाइब्रिडाइजेशन करते हैं तो इसके लिए हम कौन से टर्म जो है वो यूज़ करते हैं। ncert में गिवन है ये टर्म भी, तो आपको बहुत अच्छे से टर्म और उसका एग्जाम्पल दोनों पता होना चाहिए। फटाफट एग्जाम्पल भी लिख दूँ, सही आंसर जो बच्चे दे रहे हैं मैं उनसे एक्सपेक्ट कर रही हूँ कि इसका जो है एग्जाम्पल भी आपको पता होना चाहिए। ऑल्दो मैंने एग्जाम्पल पे भी क्वेश्चन डाला है, don't worry, तो इसका सही एग्जाम्पल मैं क्वेश्चन के साथ ही डिस्कशन करूँगी। नेक्स्ट क्वेश्चन, मोइट जो टेक्निक है वो किससे रिलेटेड है? सुपर ओवुलेशन से, transfer of super egg, super ovulation, embryo transfer या फिर ए और बी। I think ये क्वेश्चन जो है हम लोगों ने पहले भी सॉल्व किया है तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, इस क्वेश्चन का आंसर हमारे सामने सही ही होना चाहिए। मोइट जो ऐसी टेक्निक है जिसके अंदर हम बेसिकली क्या कर रहे हैं, सुपर ओवुलेशन और एम्ब्रियो का ट्रांसफर कर रहे हैं। तो ये क्वेश्चन जो है वो हम लोगों ने पहले भी डिस्कशन किया है, तो कोई इशू नहीं है कि यहाँ पे सेकंड टाइम आपका गलत नहीं होना चाहिए, पहली बार हो गया वो हो गया, ठीक है। अब आता है हमारे पास नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, in livestock breeding experiment which of the following stages is transfer to surrogate mother. ये भी बहुत अच्छा क्वेश्चन है, मोइट का ही क्वेश्चन है कि आपको मोइट के दौरान जो हम लोग सैरोगेट मदर के अंदर एम्ब्रियो को ट्रांसफर करते हैं वो किस फॉर्म में करते हैं, अनफर्टिलाइज्ड एग के फॉर्म में, फर्टिलाइज्ड एग के फॉर्म में, eight to thirty two cell embryo के फॉर्म में या फ्रोजन सीमेन के फॉर्म में। इन चारों में से एक चीज़ सेलेक्ट करनी है। सैरोगेट मदर में हम लोग क्या ट्रांसफर करेंगे, ncert में गिवन है ये भी। तो हम लोग क्या करते हैं, eight to thirty eight cell embryo को ट्रांसफर किया जाता है, यानी कि जो पहले सुपर कैटल है, सुपर फीमेल है, उसको एफ एस एच दिया जाता है, बहुत सारे एग प्रोड्यूस किए जाते हैं, that is a super ovulation. उसके बाद में उसमें एक सुपर मेल से सीमेन कलेक्ट किया जाता है और उस सीमेन को आर्टिफिशियली इंसेमिनेट किया जाता है सुपर फीमेल के अंदर, जिसके पास सात छः से आठ एग बने होते हैं, ठीक है। उसके बाद में उनसे जो एम्ब्रियो बनता है और उनको eight to thirty eight cell तक उसी सुपर फीमेल के अंदर ही ग्रो किया जाता है। Then not surgical method से उन एम्ब्रियो को रिमूव करके सैरोगेट मदर में ट्रांसफर किया जाता है, that is a MOIT technique. और इस क्विज का लास्ट क्वेश्चन है, maize generate resistant against the stem borer by having a low aspartic acid, high nitrogen and sugar content. Second है low aspartic acid and high but sugar but high nitrogen content. Third option है high aspartic acid and nitrogen but low sugar content. और लास्ट ऑप्शन है high aspartic acid, low nitrogen and sugar content. ये बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, नीट में आने लायक क्वेश्चन है, ncert में गिवन स्टेटमेंट है, ये गलत नहीं होना चाहिए, यानी कि लास्ट क्वेश्चन तो हमारा कभी गलत होना ही नहीं चाहिए।
तो आ, ये क्वेश्चंस आपको कैसे लग रहे हैं ये बताना मत भूलना। नेक्स्ट क्विज किस चैप्टर पे चाहते हो ये भी, और लास्ट में फाइनल आप अपना स्कोर ज़रूर मेंशन करेंगे एज ए कमेंट। इसका सही आंसर है फोर्थ। सो, ये थे बच्चों आपकी fifty question strategy for enhancement in food production chapter से। ये फिफ्टी के फिफ्टी क्वेश्चन आपके सही हैं तो वेल एंड गुड, बहुत अच्छी प्रिपरेशन है। अगर फिर भी अगर आपको यूँ लगता है कि कुछ क्वेश्चन या कुछ ऐसा पैराग्राफ आपने नहीं पढ़ा है तो उसको वापस से रीड एंड रिवाइज कर लो। अपने जो आंसर है वो सही हो ऐसा ज़रूरी नहीं है, आप स्किप भी कर सकते हो और वो टॉपिक भी नोट कर सकते हो जहाँ से आपके आंसर गलत हो रहे हैं या स्किप कर रहे हो। आपका फाइनल स्कोर लिखना बच्चों मत भूलना। क्विज़ कैसी लगी इसके बारे में भी फीडबैक देना मत भूलना, और नेक्स्ट क्विज़ किस चैप्टर से रिलेटेड आपको चाहिए ये भी आपको मेंशन करना है। सो, बच्चों नेक्स्ट क्विज़ में फिर से मिलते हैं, तब तक के लिए stay happy, keep studying, thank you.